नमस्कार, पारिस्थितिकी तंत्र पर ये चौथा वीडियो है। इससे पहले के तीनों वीडियोस आप प्लेलिस्ट में प्राप्त कर सकते हैं। प्लेलिस्ट का नाम है पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी तंत्र, है ना, एनवायरनमेंट एंड Ecosystem. आज के टॉपिक की शुरुआत है पारिस्थितिकी निकेत से, इकोलॉजिकल निके। इस शब्द का प्रयोग सबसे पहले 1971 में ग्रेनेल्स ने किया था। क्यों किया था, उनकी संकल्पना क्या है? ग्रेनेल्स का मानना था कि हमारे पारिस्थितिकी तंत्र में या अलग-अलग पारिस्थितिकी तंत्र में बहुत सी जातियां और उपजातियां निवास करती हैं, बहुत सारी। तो क्या ये बहुत सी जातियां और उपजातियां पारिस्थितिक तंत्र में कहीं भी निवास करती हैं या उनका कोई निश्चित सुरक्षित क्षेत्र होता है? ठीक है, तो ये सभी जातियां और उपजातियां पारिस्थितिक तंत्र में कहीं भी निवास नहीं करती, बल्कि इनका अपना निवास योग्य एक निश्चित स्थानीय सुरक्षित क्षेत्र होता है और उस निश्चित स्थानीय सुरक्षित क्षेत्र की सीमा के भीतर ही ये जातियां और उपजातियां निवास करती हैं। ग्रेनेल्स ने इसी सुरक्षित स्थानीय क्षेत्र को पारिस्थितिकीय निकेत कहा है। इसे पारिस्थितिकी निक अथवा पारिस्थितिकी निलय भी कहते हैं। पिछली कई परीक्षाओं में ये सवाल पूछा गया है और आगामी परीक्षा में भी ये पूछा जाएगा। पारिस्थितिकी निकेत एक शब्दावली है, अगर आप इसके बारे में पढ़ें तो उत्तर दे पाएंगे, अन्यथा पूरी तरह से गलत हो जाएगा। इसलिए आज के टॉपिक में हमने इसको सबसे पहले डाला, यहाँ से अक्सर सवाल पूछे जाते हैं। आप पिछले वर्षों के पेपर भी चेक कर सकते हैं। की स्टोन प्रजाति, की स्टोन प्रजातियां क्या हैं, यहाँ से सवाल आपसे पूछा जाएगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। की स्टोन प्रजाति कैसे, ऐसी कोई भी प्रजाति, ये की स्टोन प्रजाति क्या होती है, ये कोई ऐसा निश्चित कोई किसी प्रजाति का कोई जीव नहीं होता है जिसे हम की स्टोन प्रजाति कहते हैं। ये कोई निश्चित प्रजाति नहीं है, बल्कि वे सभी जीव, ऐसी सभी प्रजातियां, वे सभी प्रजातियां जो अपने आसपास के पारिस्थितिकी, पर्यावरण और सूक्ष्म जलवायु को समुचित मात्रा में प्रभावित करती हैं, उन पर प्रभाव डालती हैं, उसे की स्टोन प्रजाति समझा जाता है। ऐसी कोई भी प्रजाति जो अपने आसपास के वातावरण में समुचित परिवर्तनों के लिए उत्तरदायी है, उसे कीस्टोन प्रजाति कहते हैं। क्लियर? यानी वो कोई भी प्रजाति हो सकती है जो अपने आसपास के वातावरण को, पारिस्थितिकी को प्रभावित करती है और जिसके होने से और न होने से पर्यावरण पर प्रभाव पड़ता है। यानी वो प्रजाति अगर है तो पर्यावरण पर प्रभाव डालती है, और अगर नहीं है तो पर्यावरण पर दूसरे तरह के प्रभाव उभरते हैं। पहले क्या था कि जो बड़े परभक्षी हैं जैसे शेर, बाघ, तेंदुआ, चीता, भेड़िया, है ना, इन सभी को ही केवल कीस्टोन प्रजाति माना जाता था। यानी पहले केवल बड़े परभक्षियों को कीस्टोन प्रजाति माना जाता था। हमारे देश में पर्यटन विकास शुरू हुआ पर्यटन विकास के लिए पहाड़ी क्षेत्रों का विकास किया गया है ना। पर्यटन संभावनाएं सबसे ज़्यादा कहाँ होती हैं? या तो तटीय क्षेत्र में होती हैं या तो पहाड़ी क्षेत्र में होती हैं। तो पहाड़ी क्षेत्रों में सबसे पहले क्या किया गया, जब वहाँ पर्यटन विकास किया जा रहा था तो सबसे पहले जो बड़े परभक्षी थे उनको मार दिया गया, उनको समाप्त कर दिया गया। जैसे शेर, बाघ, तेंदुआ, चीता, भेड़िया, इन सभी को खत्म किया गया। लेकिन जो बड़े, ऐसा क्यों किया गया? ताकि वहाँ जो पर्यटक जाएं वो भयमुक्त होकर विचरण कर सकें, पर्यटन का आनंद ले सकें, उन्हें इन जानवरों से डर न लगे। लेकिन अनजाने में पारिस्थितिक तंत्र असंतुलित हो गया। उनको ख़त्म तो किया गया था ताकि पर्यावरण का विकास हो, सॉरी पर्यटन विकास हो हमारे देश में, है ना, लोग कहीं आने जाने में डरे नहीं। लेकिन अनजाने में पारिस्थितिकी तंत्र पर इसका बहुत ही प्रतिकूल प्रभाव पड़ा। क्यों? क्योंकि ये जो बड़े परभक्षी हैं ये शाकाहारियों की संख्या पर नियंत्रण रखते हैं। बड़े परभक्षी शाकाहारियों को खाते हैं, इससे शाकाहारियों की संख्या बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ती, यानी उनके वृद्धि और विकास को ये नियंत्रित रखते हैं। और इस तरह से घास पर दबाव कम हो जाता है, क्योंकि अगर शाकाहारियों की संख्या बहुत बढ़ेगी तो घास पर दबाव बढ़ेगा, हरी वनस्पतियों पर दबाव बढ़ेगा, वे पूरा का पूरा क्षेत्र चर जाएंगे, वनस्पति विहीन हो जाएगा पूरा क्षेत्र। तो इस तरह से जो बड़े परभक्षी हैं वो शाकाहारियों की संख्या पर नियंत्रण रख के घास और वनस्पतियों पर दबाव कम करते हैं, है ना, क्योंकि शाकाहारी अगर बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे तो घास और हरे पौधे इनके द्वारा चर लिए जाएंगे। तो जब पर्यटन क्षेत्रों का विकास करने के लिए पहाड़ी क्षेत्रों में इन्हें समाप्त कर दिया गया तो अनियंत्रित रूप से शाकाहारी जीवों की संख्या बढ़ने लगी। शाकाहारी जीवों की संख्या इतनी बढ़ी कि वे पूरा का पूरा घास का मैदान और हरी भरी वनस्पतियां चरने लगे। इससे क्या हुआ, जो वनस्पतियों की जड़ें होती हैं मिट्टी को बांध के रखती हैं, और पहाड़ी क्षेत्रों में भूमि कैसी होती है, ढालदार होती है। तो मिट्टी का अपरदन बढ़ने लगा। जब वनस्पतियां चर ली गई तो मिट्टी का अपरदन बहुत तेजी से बढ़ा। मिट्टी का अपरदन बढ़ेगा तो पहाड़ी क्षेत्रों की भूमि ढालदार है, तो इसको हम कहते हैं लैंडस्लाइड होना। पूरी की पूरी जो पहाड़ी क्षेत्र की सतह है, भू सतह, चट्टानी सतह, वो नीचे की ओर सरकने लगी। इसको हम कहते हैं, इससे मृदा अपरदन बढ़ने से वहाँ पर भूस्खलन की घटनाएं बहुत ज़्यादा बढ़ी। भूस्खलन की घटनाएं बढ़ी तो सारा का सारा मलबा बहकर कहाँ आया, नदियों में आया। नदियों में गाद भर गया। नदियों में गाद भरा तो नदी की जल धारण करने की क्षमता घट गई, क्योंकि उसकी गहराई कम हो गई, गाद भर गया तो जल धारण करने की क्षमता में कमी आई। परिणामस्वरूप नदी में पानी तो उतना ही आएगा पहाड़ी क्षेत्रों से, वो सारा का सारी पानी कहाँ जाएगा, तट को पार कर जाएगा, बाढ़ आएगा। तो पहाड़ी क्षेत्रों में पर्यटन विकास के लिए जब बड़े परभक्षियों को मारा गया तो उसका दुष्परिणाम कई रूपों में सामने आया। नदियों में बाढ़ की संभावना भी बढ़ गई। तो ये प्रजातियां क्या करती थी, वहां के पर्यावरण को बड़े पैमाने पर प्रभावित करती थीं और जब इन्हें समाप्त कर दिया गया तो पर्यावरण पर प्रतिकूल प्रभाव उभर कर सामने आए। इसलिए इन बड़े परभक्षियों को कीस्टोन प्रजाति कहा जाता है। क्लियर? पहले केवल बड़े परभक्षियों को ही कीस्टोन प्रजाति कहा जाता था, लेकिन बाद में अनेक सूक्ष्म जीवों को भी कीस्टोन प्रजाति के अंतर्गत रखा गया। ऐसे सूक्ष्म जीव कौन हैं जो अपने आसपास के वातावरण और पर्यावरण को समुचित मात्रा में प्रभावित करते हैं? उदाहरण के लिए बहुत से बैक्टीरिया, बहुत से बैक्टीरिया जैसे राइजोबियम है ना, राइजोबियम के अलावा क्लास्ट्रीडियम, राइजोबियम, क्लास्ट्रीडियम, ये जीवाणु क्या करते हैं, वायुमंडलीय नाइट्रोजन को नाइट्रेट में बदलते हैं, यानी वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं और इस तरह से मिट्टी की उपजाऊपन को बढ़ाते हैं। ये सभी, इनका आकार तो काफ़ी छोटा है, लेकिन ये वातावरण पर अपने आकार की तुलना में बहुत बड़ा प्रभाव डालते हैं। क्या करते हैं, वायुमंडलीय नाइट्रोजन को लेते हैं और मिट्टी में उनका स्थिरीकरण करके उसे नाइट्रो नाइट्रेट में बदल देते हैं। इस तरह से ये अपनी क्रियाओं द्वारा मिट्टी की उपजाऊ क्षमता को बढ़ा देते हैं। तो इस तरह से इन सूक्ष्म जीवों को भी कीस्टोन प्रजाति समझा जाता है। इसके अलावा बहुत से मृतोपजीवी होते हैं जो सड़े गले पदार्थों को खाते हैं। जो मृतोपजीवी होते हैं वो क्या करते हैं, मिट्टी में, मिट्टी में जो जैविक पदार्थ है, मिट्टी में जैविक पदार्थ क्या होता है, वनस्पतियों और जीवों के सड़े गले अंश, जो मरे हुए वनस्पतियों और मरे हुए जीवों का जो सड़ा गला अंश होता है, जब वो मिट्टी में चला जाता है तो उसे हम जैविक पदार्थ कहते हैं। तो जब भी आपसे कहा जाए कि मिट्टी के जैविक पदार्थ की मात्रा इतनी है तो आप समझ जाएंगे कि मरे हुए वनस्पतियों और जीवों के सड़े गले अंश की बात की जा रही है। वनस्पतियों की पत्तियां जब गिरती हैं, मिट्टी में मिलती हैं, तो उन्हें हम मिट्टी में जैविक पदार्थ कहते हैं। तो जो मृतोपजीवी होते हैं वो मिट्टी के जैविक पदार्थों को ह्यूमस में परिवर्तित कर देते हैं और इस तरह से वो फिर मिट्टी की उपजाऊ क्षमता को बढ़ाते हैं। तो इस तरह से इन सभी को हम कीस्टोन प्रजाति के अंतर्गत रखते हैं। फिर से रिपीट कर दूं, ऐसी कोई भी प्रजाति जो अपने आसपास की पारिस्थितिकी, वातावरण, सूक्ष्म जलवायु को समुचित और पर्याप्त मात्रा में प्रभावित करे, उसे कीस्टोन प्रजाति कहा जाता है। पारिस्थितिकी पिरामिड, किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में कुछ प्राथमिक उत्पादक होते हैं, यानी हरी पत्ती वाले पौधे होते हैं, और उन्हें हम पोषण स्तर एक पर रखते हैं। हरी पत्ती वाले पौधों यानी प्राथमिक उत्पादकों को हम पोषण स्तर एक पर रखते हैं। हरी पत्ती पर निर्भर जो जीव होते हैं वो शाकाहारी होते हैं, वो पोषण स्तर दो होते हैं, लेकिन उन्हें हम प्राथमिक उपभोक्ता कहते हैं। जो पोषण स्तर दो का जो जीव है वो कौन है, शाकाहारी होता है, उसे हम क्या कहते हैं, प्राथमिक उपभोक्ता कहते हैं। क्यों? क्योंकि पहला जीव है जो हरी पत्तियों का उपभोग कर रहा है, यानी हरी पत्तियों के रूप में सौरिक ऊर्जा का उपभोग कर रहा है। तो किसी पारिस्थितिक तंत्र में कुछ प्राथमिक उत्पादक होते हैं और कुछ अलग-अलग पोषण स्तर के उपभोक्ता होते हैं। उपभोक्ता की श्रेणी चार होती है, आप पढ़े हैं चारों श्रेणी के उपभोक्ता। तो किसी भी तंत्र में प्राथमिक उत्पादकों और चारों श्रेणियों के उपभोक्ताओं की संख्या, जीवभार और संचित ऊर्जा में परस्पर एक संबंध होता है। ये संबंध दो लोगों में होता है। किसमें? प्राथमिक उत्पादकों और चारों श्रेणी के उपभोक्ताओं, इसे हम दो पक्ष मान लेते हैं। किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में प्राथमिक उत्पादकों और चारों श्रेणी के उपभोक्ताओं में तीन स्तर का संबंध होता है। पहला स्तर है संख्या का संबंध होता है, दूसरा स्तर है जीव भार का संबंध होता है और तीसरा स्तर है संचित ऊर्जा का संबंध होता है। यानी इन दोनों में संख्या का भी संबंध होता है, जीव भार का और संचित ऊर्जा का। संख्या क्या होता है पता ही है, एक पेड़ की संख्या, खरगोश की संख्या, टिड्डों की संख्या, सांप की संख्या। जीव भार, पेड़ों की, पेड़ों में एक भार होता है, इसी तरह से जीवों में भी एक भार होता है। संचित ऊर्जा, जिस तरह से वनस्पतियों में ऊर्जा संचित होती है तो उन्हें शाकाहारी खा लेते हैं, तो संचित ऊर्जा कहाँ चली जाती है? शाकाहारियों में। शाकाहारियों को मांसाहारी खा लेते हैं तो संचित ऊर्जा कहाँ चली जाती है? मांसाहारियों में। तो पारिस्थितिक तंत्र में प्राथमिक उत्पादकों और सभी श्रेणी के उपभोक्ताओं के मध्य संख्या, जीवभार और संचित ऊर्जा का एक संबंध होता है। जब इन संबंधों को हम चित्र के माध्यम से दर्शाने का प्रयास करते हैं, जब इन संबंधों को हम चित्र के माध्यम से दर्शाने का प्रयास करते हैं तो पिरामिड का आकार बनता है। इसे ही हम पारिस्थितिकीय पिरामिड कहते हैं। पारिस्थितिकी पिरामिड से खूब सवाल पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाएंगे। जब आप चित्र के माध्यम से इनकी संख्या को देखेंगे या जीव भार को देखेंगे या संचित ऊर्जा को देखेंगे, तीनों संबंधों को हमें अलग-अलग देखना है। इन दोनों में संख्या का भी संबंध देखना है, जीव भार का भी संबंध देखना है और संचित ऊर्जा का भी संबंध देखना है। हम मान लेते हैं कि ये संख्या का संबंध दर्शाया गया है। संख्या का संबंध आप देख लीजिए, आप मान लेते हैं कि घास पारिस्थितिक तंत्र में संख्या पिरामिड है ना, तो जब संख्या का संबंध दर्शाया जाएगा तो उसे संख्या पिरामिड कहेंगे, जीवभार का संबंध दर्शाया जाएगा तो जीवभार का पिरामिड कहेंगे, और जब इन दोनों में संचित ऊर्जा का संबंध दिखाया जाएगा तो उसे संचित ऊर्जा का पिरामिड कहेंगे। तो पारिस्थितिकी पिरामिड शब्द का प्रयोग सबसे पहले चार्ल्स एल्टन ने 1927 में किया था। इन सभी व्यक्तियों और वर्ष के नाम भी आपको याद होने चाहिए। पारिस्थितिकी पिरामिड यानी इन दोनों के मध्य मान लेते हैं जब हम संख्या का संबंध दिखाएंगे तो इन, इन दोनों की यानी प्राथमिक उत्पादकों और चारों श्रेणी के उपभोक्ताओं की संख्या में परस्पर एक संबंध होता है उनकी संख्याओं में। तो जब भी हम संख्या या जीवभार या संचित ऊर्जा का संबंध दिखाएंगे तो उसमें जो प्राथमिक उत्पादक होता है यानी हरी पत्ती वाले जो पौधे होते हैं उनको हमेशा आधार पर दर्शाया जाता है। ये स्थायी सत्य बात है। किसी भी पारिस्थितिकी पिरामिड में चाहे संख्या पिरामिड हो चाहे जीवभार पिरामिड हो या फिर संचित ऊर्जा का पिरामिड हो, किसी भी पारिस्थितिक पिरामिड में प्राथमिक उत्पादकों को हमेशा निचले आधार पर दर्शाया जाता है और उसके ऊपर क्रमशः विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं को दर्शाया जाएगा। प्रथम श्रेणी का उपभोक्ता, द्वितीय श्रेणी का उपभोक्ता, तृतीय श्रेणी का और चतुर्थ श्रेणी का उपभोक्ता। पारिस्थितिकी पिरामिड में आधार पर हमेशा प्राथमिक उत्पादक यानी हरी पत्ती वाले पौधे रहेंगे और शीर्ष पर हमेशा कौन रहेगा? पारिस्थितिकी पिरामिड के शीर्ष पर। ये सभी आपसे क्वेश्चन के रूप में पूछा जा सकता है कि पारिस्थितिक पिरामिड में आधार पर कौन होता है? प्रथम श्रेणी का उपभोक्ता, प्राथमिक उत्पादक, उच्च मांसाहारी, इनमें से सभी या इनमें से कोई नहीं। इस तरह से आपको कंफ्यूज किया जाएगा। इसी तरह से सवाल बनते हैं। ध्यान से ना पढ़ने की वजह से आपको आएगा नहीं और लोग अगल बगल देखने का प्रयास करते हैं कि यार मैं पढ़ा था लेकिन अब याद नहीं आ रहा है, कोई आसपास बता दो। आसपास पूछने की संभावना क्यों बढ़ जाती है? जब हमको लगता है कि ये तो मुझे आ रहा है और अभी याद नहीं आ पा रहा है तो हम सोचते हैं अगर आसपास से थोड़ा सा भी मदद मिल जाता तो हमारा ये क्वेश्चन हो जाता। जब क्वेश्चन बहुत टफ होता है, एक चीज़ आपने देखा होगा कि जब क्वेश्चन बहुत टफ होता है तो हम आसपास से उतना नहीं पूछना चाहते हैं, पहले ही हार मान लेते हैं कि जब मुझे नहीं आ रहा है तो इसे क्या आ रहा है, जब मुझे नहीं आ रहा है तो इसे क्या आएगा, है ना। जब क्वेश्चन टफ होता है। लेकिन जब क्वेश्चन बहुत ईजी होता है तो एक कसक उठती है कि ओ माय गॉड, मैं पढ़ के आया था, कोई आसपास से थोड़ा सा भी मदद कर देता तो मैं समझ जाता। अभी समझ लेते हैं। किसी भी पारिस्थितिकी पिरामिड में, चाहे वो संख्या का पिरामिड हो, जीवभार का पिरामिड हो या संचित ऊर्जा का पिरामिड हो, उस पिरामिड में हमेशा प्राथमिक उत्पादकों को आधार पर दर्शाया जाता है और उसके ऊपर क्रमशः विभिन्न श्रेणी के मांसाहारियों को क्रमशः दर्शाया जाता है और पिरामिड में शीर्ष पर हमेशा चतुर्थ श्रेणी का उपभोक्ता यानी उच्चतम मांसाहारी को दर्शाया जाएगा। क्लियर? तो पिरामिड के सबसे ऊपरी भाग में उच्चतम श्रेणी के मांसाहारी जंतुओं को दर्शाया जाता है। चूंकि संबंध तीन प्रकार का होता है, प्राथमिक उत्पादकों और चारों श्रेणी के उपभोक्ताओं में संख्या, जीवभार और संचित ऊर्जा के मध्य एक संबंध होता है, इसलिए पारिस्थितिकी पिरामिड तीन प्रकार के होते हैं: जीव संख्या का पिरामिड, जीवभार का पिरामिड और संचित ऊर्जा का पिरामिड। सबसे पहले हम देखेंगे संख्या पिरामिड। संख्या पिरामिड क्या है? जो पहली परिभाषा पढ़ी ये यही यहां पे समझ लेंगे। संख्या पिरामिड, इसको इसकी शुरुआत कैसे करेंगे? किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में, वैसे ही हुबहू किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में प्राथमिक उत्पादकों और विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं के संख्या में एक संबंध होता है। हो गया है ना। किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में प्राथमिक उत्पादकों यानी हरी पत्ती वाले पेड़ पौधों और विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं में, उपभोक्ताओं की संख्या में एक संबंध होता है।
इन संबंधों को संख्या पिरामिड के माध्यम से दर्शाया जाता है। या ऐसा भी कह सकते हैं, किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में प्राथमिक उत्पादकों और विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं की संख्या में संबंध दर्शाने वाले पिरामिड को संख्या पिरामिड कहते हैं। क्लियर? तो संख्या पिरामिड सीधा भी हो सकता है और उल्टा भी हो सकता है। पहले हम संख्या पिरामिड की बात करते हैं। पहले तो हम आपको बता दें कि चाहे संख्या पिरामिड हो या जीवभार पिरामिड, ये दोनों उल्टे भी हो सकते हैं और सीधे भी हो सकते हैं। केवल संचित ऊर्जा का पिरामिड एकमात्र ऐसा पिरामिड है जो केवल सीधा होता है, ये उल्टा नहीं हो सकता। बल्कि बा, बाकी जो दोनों हैं, जीव संख्या का पिरामिड और जीवभार का पिरामिड, अभी हम अध्ययन आगे करेंगे, आप देखेंगे कि ये दोनों पिरामिड सीधे भी हो सकते हैं और उल्टे भी। सीधा पिरामिड इसको कहते हैं, उल्टा पिरामिड किसको कहते हैं? ये है उल्टा पिरामिड। उल्टा पिरामिड किस पारिस्थितिक तंत्र में बनेगा, इस पर भी बात की जाएगी, अभी कोई जल्दबाजी नहीं है, आराम से। हम्म, इसे उल्टा पिरामिड कहते हैं। यानी जब ऊपरी हिस्सा चौड़ा हो और आधार नुकीला हो तो उल्टा पिरामिड, और जब आधार चौड़ा हो और शीर्ष नुकीला हो तो इसे हम कहते हैं सीधा पिरामिड। तो संख्या पिरामिड सीधा और उल्टा दोनों प्रकार का हो सकता है। उदाहरण के लिए जो घास और तालाब, घास के मैदान और तालाब का जो पारिस्थितिक तंत्र होता है वहां संख्या पिरामिड सीधा होता है। यहाँ पे संख्या नहीं लिखा है, जोड़ लीजिएगा। उदाहरण के लिए घास के मैदान और तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में संख्या पिरामिड कैसा होता है? सीधा होता है। कैसे सीधा होता है, आइए देख लेते हैं। दूसरा सेंटेंस पढ़ लेते हैं। इसी प्रकार तालाब पारिस्थितिक तंत्र का संख्या पिरामिड भी सीधा होता है। यानी पहले हम सीधे पिरामिड के बारे में बात करेंगे। घास और तालाब पारिस्थितिक तंत्र को हम पहले लेते हैं। किसी आप एक घास के पारिस्थितिक तंत्र में जाइए, जैसे सवाना का जंगल है जहां शेर रहता है, या फिर हरे भरे जंगल में जाइए, है ना, जो पेड़ों से भरा हुआ है, उसमें क्या क्या होता है? कुछ प्राथमिक उत्पादक होते हैं, यानी हरे भरे पेड़ पौधे और घास होगा, इसे हम मान लेते हैं घास का मैदान का है, या फिर ये घास के मैदान का, सॉरी घास के मैदान का पिरामिड को सबसे पहले हम ले लेते हैं। घास के मैदान की पिरामिड को आप लीजिए, इसमें क्या होगा, कुछ घास और छोटी झाड़ियां होंगी, उन पर निवास करने वाले टिड्डे होंगे, टिड्डों को टिड्डों को मेढक खाएंगे, मेढकों को सांप खा जाता है और सांप को बाज खा जाता है। तो हम क्या देख रहे हैं, हम प्रथम सॉरी प्राथमिक उत्पादकों और विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं के मध्य संख्या का संबंध देख रहे हैं। संख्या पिरामिड क्या दर्शाता है? उत्पादकों और विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं में संख्या का संबंध दर्शा रहा है। ठीक है, तो यहां पर संख्या किसकी सबसे ज्यादा होगी? हमने पहले यह भी कहा है कि प्राथमिक उत्पादकों को हमेशा आधार पर ही दिखाया जाएगा, कोई भी पिरामिड हो। तो संख्या किसकी सबसे ज्यादा है? घास की होगी।
इसलिए सबसे ज्यादा जिसकी संख्या होगी उसको सबसे चौड़ा दिखाया जाएगा। घास पर निर्भर जो टिड्डे हैं, टिड्डों की संख्या घास से कम हो जाएगी, मेढकों की संख्या टिड्डों से कम है, सांप की संख्या मेढकों से कम है, और बाज केवल सांपों को खाता है, इसलिए बाज की संख्या सबसे कम है। इसलिए प्राथमिक उत्पादकों को आधार पर दर्शाया गया है, आधार को चौड़ा बनाया गया है। आधार को चौड़ा बनाने का उद्देश्य क्या है, क्या दर्शाना है? यहाँ पे इससे आपको ये पता चल रहा है कि सबसे ज्यादा संख्या किसका है, घास का है, और शीर्ष नुकीला यानी उच्चतम मांसाहारी यहाँ पर है। सबसे कम संख्या किसकी है, बाज की है, इसलिए शीर्ष को नुकीला दर्शाया गया है। ये तो स्थायी सत्य है कि प्राथमिक उत्पादकों को हमेशा आधार पर दर्शाया जाएगा, उच्चतम मांसाहारी को हमेशा शीर्ष पर दर्शाया जाएगा। तो आधार की संख्या ज्यादा है, उच्चतम सॉरी प्राथमिक उत्पादकों की संख्या ज्यादा है और इनकी सबसे कम है, इसलिए स्वाभाविक रूप से आप समझ गए कि घास के मैदान के पारिस्थितिक तंत्र का संख्या पिरामिड कैसा बनेगा, सीधा बनेगा। अब हम आपसे ये कहना चाहेंगे कि ये रटने वाली बात नहीं है। जैसे ही एग्जाम में आपसे घास के घास पारिस्थितिक तंत्र में संख्या पिरामिड पूछेगा, घास पारिस्थितिक तंत्र में संख्या पिरामिड कैसा बनेगा, सीधा बनेगा, उल्टा बनेगा, दोनों प्रकार का बनेगा, इनमें से कोई नहीं। तो आप चुनेंगे सीधा। तुरंत अपनी आंख दो मिनट के लिए, दो सेकंड के लिए बंद करेंगे। आप दिमाग में घास का मैदान पूछ रहा है, संख्या पूछ रहा है। घास के मैदान में संख्या सबसे ज्यादा प्राथमिक उत्पादकों की होगी, फिर टिड्डों की, फिर मेढकों की, फिर सांप की, फिर बाज की। तो स्वाभाविक रूप से शीर्ष पतला होगा, शीर्ष नुकीला होगा और आधार चौड़ा होगा। ये आपको याद आ जाएगा कि यहाँ पर संख्या पिरामिड सीधा बनेगा, है ना। तो प्राथमिक उत्पादकों की संख्या सबसे अधिक, इसलिए पिरामिड का आधार चौड़ा होता है। लेकिन बढ़ते पोषण स्तरों के साथ, बढ़ते पोषण स्तरों के साथ यानी जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे जीवों की संख्या में निरंतर कमी आती जाती है, इसलिए संख्या पिरामिड का शीर्ष नुकीला होता है। इसी प्रकार तालाब पारिस्थितिकी तंत्र का संख्या पिरामिड भी सीधा होगा। संख्या पिरामिड तालाब पारिस्थितिक तंत्र का भी सीधा होगा। कैसे? तालाब में प्राथमिक उत्पादक कौन है? या तालाब को ले लेते हैं या सागर को ले लेते हैं, तालाब का भी और सागरों का भी। मान लेते हैं तालाब न लेकर हम महासागरों को ले लेते हैं। महासागरों का संख्या पिरामिड सीधा बनेगा। कैसे? वहां पर प्राथमिक उत्पादक कौन है? इसे हम थोड़ी देर के लिए तालाब का समझ लेते हैं या महासागर का समझ लेते हैं। यहाँ पर प्राथमिक उत्पादक कौन है? इसे आप थोड़ी देर के लिए तालाब का पिरामिड समझिए या महासागर का। यहाँ पर प्राथमिक उत्पादक कौन है? फाइटोप्लैंक्टन। फाइटोप्लैंक्टन है ना। संख्या सबसे ज्यादा किसकी होगी? महासागरों में घास शैवाल खूब होता है तो फाइटोप्लैंक्टन संख्या सबसे ज्यादा होगी। उनको कौन खाता है? छोटी मछलियां, छोटी और शाकाहारी मछलियां।
छोटी मछलियों को बड़ी मछलियां खा जा रही हैं, बड़ी मछलियां। आप बताइए संख्या किसकी ज्यादा होगी? बड़ी मछलियां जैसे शार्क, नील व्हेल, है ना, डॉल्फिन, शार्क, नील व्हेल, डॉल्फिन, ये सब बड़ी मछलियां हैं। बड़ी मछलियां छोटी मछलियों को खाती हैं, छोटी मछलियां प्लैंकटन को खाती हैं, प्राथमिक उत्पादक। आप बताइए अगर महासागर में संख्या पिरामिड आपसे पूछा जाएगा तो सीधा बनेगा या उल्टा? आप समझ गए होंगे। सबसे ज्यादा संख्या प्लैंकटन की, उससे कम छोटी मछलियों की और उससे कम बड़ी मछलियों की। तो तालाब या महासागर पारिस्थितिक तंत्र में संख्या पिरामिड कैसा होगा? सीधा होगा। क्लियर? ये रटने वाली बात नहीं है, आप जितना ही समझेंगे, जितना ही ध्यान से सुनेंगे समझ जाएंगे। जबकि एक पेड़ का पारिस्थितिक तंत्र आपसे पूछा जाएगा, मान लेते हैं, ये सबसे ज्यादा संभावना है, दो सबसे ज्यादा पूछा जाता है, मैं बता दूं, तालाब या महासागर का सबसे ज्यादा पूछा जाता है और एक पेड़ का भी जरूर आपसे पूछा जाएगा। तो एक पेड़ के पारिस्थितिक तंत्र का संख्या पिरामिड कैसा होगा? पेड़, यहां पर प्राथमिक उत्पादक एक पेड़ है, ध्यान दीजिएगा। पेड़ का भी अपना एक पारिस्थितिक तंत्र होता है क्योंकि पेड़ पर विभिन्न श्रेणियों के जीव निवास करते हैं, है ना। पेड़ पर सांप भी रहता है, चिड़िया भी रहती है, चिड़ियों और उसके अलावा छोटी छोटी चींटियां भी रहती हैं पेड़ों पर, और उसके अलावा चिड़ियों के चिड़ियों की स्किन पर रहने वाले छोटे छोटे कीड़े होते हैं, पिस्सू होते हैं। तो पेड़ का भी अपना एक पारिस्थितिक तंत्र है। तो पेड़ का पारिस्थितिक तंत्र कैसा बनेगा? उल्टा होता है। क्यों? आधार पर हमेशा किसे दिखाया जाता है? प्राथमिक उत्पादक को। यहां पर प्राथमिक उत्पादक कौन है? एक पेड़ है। संख्या देखिए, एक पेड़ है, एक पेड़, इसके ऊपर विभिन्न श्रेणियों के उपभोक्ता निवास करते हैं। सबसे पहले बहुत से पक्षी है ना, इसके ऊपर बहुत से पक्षी होंगे, बहुत से पक्षियों के ऊपर निवास करने वाले कीट होंगे, बहुत, यानी पक्षियों की संख्या कीटों से स्वाभाविक रूप से कम होगी। किसी पेड़ पर पक्षी ज्यादा बैठते हैं या कीट ज्यादा बैठते हैं? आप कहेंगे कीट ज्यादा बैठते हैं। तो एक पेड़ का जो पारिस्थितिक तंत्र का जो संख्या पिरामिड है वो उल्टा बनता है। क्यों ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पे प्राथमिक उत्पादक एक पेड़ है। चूंकि एक पेड़ है इसलिए इसकी संख्या सबसे कम है, इसलिए पेड़ पारिस्थितिक तंत्र के संख्या पिरामिड में आधार नुकीला दिखाया जाएगा और शीर्ष चौड़ा दिखाया जाएगा। स्वाभाविक रूप से पेड़ पारिस्थितिक तंत्र का संख्या पिरामिड कैसा बनेगा? उल्टा बनेगा। क्लियर? यहाँ पे यही बात लिखा गया है। यहाँ चूंकि प्राथमिक उत्पादक कौन है? एक पेड़ है, और पिरामिड में प्राथमिक उत्पादकों को हमेशा आधार पर दर्शाया जाता है, इसलिए पेड़ पारिस्थितिक तंत्र में संख्या पिरामिड सॉरी आधार नुकीला होता है और शीर्ष चौड़ा होता है। चूंकि पेड़ पर निर्भर जीवों की संख्या अधिक होती है इसलिए पिरामिड का शीर्ष चौड़ा होता है। नेक्स्ट, अब जीव भार का पिरामिड देखते हैं। फिर वही परिभाषा, क्या किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में प्राथमिक उत्पादकों और विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं के जीव भार के संबंध को दर्शाने वाले पिरामिड को जीव भार का पिरामिड कहते हैं। या जीव भार पिरामिड द्वारा, जीव भार पिरामिड द्वारा किसी भी पारिस्थितिक में, किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में जीव भार पिरामिड द्वारा प्राथमिक उत्पादकों और विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं के जीव भार के संबंध को दर्शाया जाता है। अब प्राथमिक उत्पादकों और विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं के मध्य जीव भार के संबंध को कैसे दर्शाया जाता है पिरामिड के माध्यम से? देखिए, पहले तो जीव भार का पिरामिड भी सीधा भी हो सकता है और उल्टा, दोनों प्रकार का हो सकता है, ये जान लिया। अब दो फैक्ट हमने आपके सामने रखे हैं, वन और घास पारिस्थितिक तंत्र। वन और घास अलग अलग नहीं होता है, काफी हद तक एक होता है। एक वन मतलब जहां पेड़ पौधे ज्यादा हो, घास मतलब जहां झाड़ियां ज्यादा हो। वन और घास पारिस्थितिक तंत्र का जीवभार पिरामिड सीधा बनेगा, जबकि तालाब पारिस्थितिक तंत्र का जीवभार पिरामिड उल्टा बनेगा। आपने एक चीज और देखा, अभी आपने थोड़ी देर पहले देखा कि तालाब पारिस्थितिक तंत्र का संख्या पिरामिड सीधा होता है। तालाब पारिस्थितिक तंत्र का संख्या पिरामिड तो सीधा होता है, लेकिन तालाब पारिस्थितिक तंत्र का जो जीव भार पिरामिड होता है वो उल्टा होता है। आगे आपने पढ़ा था संख्या पिरामिड सीधा क्यों होता है? नीचे प्लैंकटन प्राथमिक उत्पादक, उसके बाद छोटी मछलियां, बड़ी मछलियां, इनकी संख्या सबसे कम, प्लैंकटन की संख्या सबसे ज्यादा, इसलिए संख्या पिरामिड तो सीधा होता है, लेकिन तालाब का जीव भार पिरामिड उल्टा होता है। यह हम थोड़ी देर में समझेंगे। सबसे पहले वन एवं घास पारिस्थितिक तंत्र का जीव भार पिरामिड सीधा होता है। कैसे? वन और घास पारिस्थितिक तंत्र को हमने ले लिया। हमने बताया था पहले ही कि कोई भी पिरामिड हो, प्राथमिक उत्पादक हमेशा नीचे रखे जाएंगे, आधार पर रखे जाएंगे। तो वन या घास के जीव भार पिरामिड में हम प्राथमिक उत्पादकों का भार ज्यादा होगा। अब हम संख्या नहीं लेंगे, अब हम भार लेंगे। आप बताइए, पेड़ पौधों का भार ज्यादा होगा या खरगोशों का भार ज्यादा होगा? पेड़, खरगोश, लोमड़ी, शेर। प्राथमिक उत्पादक और विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ता, प्राथमिक उत्पादक एंड और विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ता, आप स्वयं इन सभी का भार देख लीजिए, कल्पना कर लीजिए किसका भार ज्यादा होगा। प्राथमिक उत्पादकों का भार सबसे ज्यादा होगा, इसलिए घास के मैदान या वन के पारिस्थितिक तंत्र में जीव भार पिरामिड का आधार चौड़ा होगा। क्यों? क्योंकि पेड़ों का, प्राथमिक उत्पादकों का यहाँ पर जीव भार सबसे ज्यादा होता है। और उसके बाद विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं का जीव भार क्रमशः कम होता जाता है। खरगोशों की संख्या सबसे ज्यादा होगी, उससे कम संख्या कम होगी तो इनका जीव भार भी ज्यादा ज्यादा होता है। लोमड़ियों की संख्या खरगोशों से कम तो इनका जीव भार भी कम। शेरों की संख्या लोमड़ियों से कम तो शेरों का जीव भार भी कम। यहाँ संख्या से ही इनका जीव भार घटता चला जा रहा है, है ना। तो प्राथमिक उत्पादकों का जीव भार सबसे ज्यादा और उच्चतम मांसाहारी का जीव भार सबसे कम, इसलिए इसलिए घास के मैदान में, घास के मैदान में जीव भार पिरामिड, ये कैसा पिरामिड है? ये जीव भार पिरामिड है। जीव भार पिरामिड का शीर्ष नुकीला होगा और आधार चौड़ा होगा, इसलिए जीव भार पिरामिड कैसा बनेगा? सीधा बनेगा। कहाँ? घास के मैदान में और वन पारिस्थितिक तंत्र में। अब तालाब पारिस्थितिक तंत्र का जीवभार पिरामिड देख लेते हैं। एक तालाब का जीवभार पिरामिड कैसा होगा? हम जीवभार देख रहे हैं। हमने पढ़ा था कि तालाब पारिस्थितिक तंत्र का संख्या पिरामिड सीधा होता है। सीधा मतलब ऐसे। संख्या पिरामिड सीधा क्यों था तालाब का? क्योंकि प्लैंकटन की संख्या सबसे ज्यादा, छोटी मछलियों की उससे कम और बड़ी मछलियों की उससे कम। सबसे ज्यादा प्लैंकटन, उससे कम छोटी मछलियां यानी शाकाहारी मछलियां और उससे कम मांसाहारी मछलियां। इसलिए संख्या पिरामिड तो सीधा बना, लेकिन प्लैंकटन की संख्या सबसे ज्यादा होते हुए भी उसका भार कम होता है। प्लैंकटन में कुछ भार नहीं होता है, हल्का होता है। जीव भार, शुष्क भार को शामिल करते हैं। प्लैंकटन में ज्यादातर पानी भरा होता है, हम पानी के भार को नहीं लेंगे, पानी को हटाने के बाद उसका जो शुष्क भार बचेगा हम उसे शामिल करते हैं। तो प्लैंकटन का जीव भार सबसे कम हो जाएगा, तो तालाब का जीव भार पिरामिड उल्टा बनेगा। क्यों? क्योंकि प्लैंकटन यहाँ पर क्या है? प्राथमिक उत्पादक है। प्राथमिक उत्पादक है प्लैंकटन, और प्राथमिक उत्पादकों को हमेशा निचले आधार पर दर्शाया जाता है, और चूंकि इनका जीव भार सबसे कम है इसलिए तालाब के जीव भार पिरामिड का आधार नुकीला होगा और तालाब के जीव भार पिरामिड का जो शीर्ष होगा वो चौड़ा होगा, क्योंकि बड़ी मछलियों में कौन है? व्हेल है, सील है, शार्क है, डॉल्फिन है, डुगोंग है, बहुत से बड़े-बड़े होते हैं। ये तो मैंने कुछ चार पांच छह सिलेक्टेड नाम लिया है, होते हैं बहुत ज्यादा। जैसे कुछ आप अभी देख पा रहे हैं, व्हेल, सील, शार्क, डॉल्फिन, डुगोंग, ये सब बहुत बड़े-बड़े, इनमें से कुछ स्तनधारी भी होते हैं। तो आप देख पा रहे हैं तालाब का जो जीव भार पिरामिड उल्टा क्यों बन रहा है? क्योंकि प्लैंकटन जो प्राथमिक उत्पादक है उसका भार सबसे कम है, इसलिए आधार नुकीला है, और जो उच्चतम मांसाहारी है उन मांसाहारियों का भार सबसे ज्यादा है, इसलिए शीर्ष चौड़ा है। तो स्वाभाविक रूप से तालाब का जीव भार पिरामिड उल्टा बन जाता है। ये समझने वाली बात है। एक मिनट के लिए अगर आप अभी ध्यान से समझ लेंगे तो बाद में कभी भी 10 से 15 सेकंड के लिए आंख बंद करेंगे, ध्यान से सोचेंगे, निकल कर सामने आ जाएगा। ये गलत नहीं होना चाहिए। ये सब सवाल गलत होने का मतलब होता है कि प्रीलिम में ही फेल होने की संभावना बढ़ जाती है। नेक्स्ट, संचित ऊर्जा का पिरामिड। तीनों पिरामिडों में यही एकमात्र पिरामिड है, यानी ऊर्जा पिरामिड, जो हमेशा सीधा बनेगा। क्यों सीधा बनता है? ऊष्मागतिकी के नियमों का पालन करता है। जो ऊर्जा पिरामिड होता है ऊष्मागतिकी के नियमों का पालन करता है। सूर्य की ऊर्जा किसमें संचित हुई? सूर्य की ऊर्जा को रासायनिक प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है? हरे पौधे, इसलिए उन्हें प्राथमिक उत्पादक कहा जाता है। क्लियर? प्राथमिक उत्पादकों को कौन खाता है? शाकाहारी। यानी ये ऊर्जा कहाँ चली गई? शाकाहारियों में। शाकाहारियों को मांसाहारियों ने खा लिया, मांसाहारियों को उच्चतम मांसाहारी ने खा लिया। इस तरह से ऊष्मागतिकी के नियम के अनुसार ऊर्जा का पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का स्थानांतरण प्राथमिक उत्पादकों से विभिन्न श्रेणी के जीवों में होता है, विभिन्न पोषण स्तर के जीवों में ऊपर की ओर होता है। यानी ऊर्जा का स्थानांतरण पौधों से शाकाहारियों, शाकाहारियों से मांसाहारियों और मांसाहारियों से उच्चतम मांसाहारियों की ओर होता है, है ना। तो ऊर्जा का स्थानांतरण हो रहा है, आप ध्यान दे पा रहे हैं। तो इसलिए पिरामिड हमेशा ऊर्जा पिरामिड सीधा बनता है। साथ ही सीधा दिखाने का मतलब ये भी है कि यहाँ पर सर्वाधिक ऊर्जा होगी, यानी 10 इकाई ऊर्जा हम मान लेते हैं, यहाँ पर 8 इकाई ऊर्जा होगी, यहाँ पर 6 इकाई ऊर्जा होगी, यहाँ पर 4 इकाई ऊर्जा होगी। तो ऊर्जा ऊपर की ओर जा रही है, प्राथमिक उत्पादकों में संचित ऊर्जा सर्वाधिक होगी, लेकिन ये सारी ऊर्जा यहाँ नहीं चली आती। यहाँ पे 10 है तो यहाँ 8, यहाँ 6, यहाँ 4, क्योंकि ये अपनी सारी ऊर्जा ऊपर की ओर नहीं देते हैं, बल्कि ऊर्जा का केवल 10% भाग ही ऊपर जाता है। यहाँ पे लिखा हुआ है एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर में ऊर्जा का स्थानांतरण होता है, लेकिन प्रत्येक पोषण स्तर का जीव, यहाँ पे 4 पोषण स्तर है, 1 2 3 4, यहाँ पे 4 दिखाए गए हैं, तो प्रत्येक पोषण स्तर का जीव केवल 10% ऊर्जा ही अगले पोषण स्तर को स्थानांतरित करता है। यानी प्रत्येक पोषण स्तर का जीव केवल 10% ऊर्जा ही अगले पोषण स्तर को स्थानांतरित करता है और शेष 90% ऊर्जा उसी पोषण स्तर में उपभोग हो जाती है। ये पोषण स्तर इसको केवल 10% ही दिया, शेष 90% ऊर्जा इसी पोषण स्तर में उपभोग कर ली जाती है। इसलिए बढ़ते पोषण स्तरों के साथ संचित ऊर्जा में कमी आती है। इसलिए जैसे जैसे हम ऊपरी पोषण स्तर में जाएंगे संचित ऊर्जा में धीरे धीरे कमी आती जाएगी। आप समझ में आ गया कि संचित ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा बनेगा, ऊर्जा पिरामिड हमेशा सीधा बनेगा। क्लियर? ये आपने पढ़ा पारिस्थितिकी पिरामिड के बारे में। इसके बाद अभी पारिस्थितिक तंत्र क्रमशः जारी रहेगा। पारिस्थितिक तंत्र पढ़ने के बाद कितने तरह के पारिस्थितिक तंत्र हैं, यानी विभिन्न प्रकार के बायोम का अध्ययन किया जाएगा। बायोम का अध्ययन करने के बाद फिर हम जीवमंडल का अध्ययन करेंगे, उसके बाद फिर हम पर्यावरण प्रदूषण का अध्ययन करेंगे और अन्य, और उसके बाद हम भारत में जीव विविधता का, भारत और विश्व में जीव विविधता का अध्ययन करेंगे, यानी बायोडाइवर्सिटी का अध्ययन करेंगे। बायोडाइवर्सिटी है तो वन्य जीवन संरक्षण के उपाय भी हैं, क्योंकि उनका ह्रास हो रहा है, तो संरक्षण के प्रयासों के बारे में बातचीत करेंगे और इन संदर्भ में तमाम योजनाओं, परियोजनाओं और भारतीय और वैश्विक संगठनों की भी चर्चा होगी जो इस दिशा में लगे रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।